Alright check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों Xiaomi ने फाइनली अपनी Xiaomi 14 सीरीज इंडिया में लॉन्च कर दी है, जिसमें Xiaomi ने लेटेस्ट दो 5G smartphone launch किए हैं, जो कि Xiaomi 14 और Xiaomi 14 Pro। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Xiaomi 14 की कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये mobile इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये mobile लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस mobile की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.36 इंचेस के एक LTPO OLED display आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 460 ppi होगी। अगर बात करें इस mobile के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस mobile में Xiaomi Longjing glass आपको देखने को मिलेगा और इस mobile का वेट 188 ग्राम होगा, जो कि इन एंड फील में काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होगा और इस mobile का रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज होगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो Xiaomi की तरफ से आपको इस mobile में एक डिसेंट डिस्प्ले सेगमेंट देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस mobile के बिल्ड क्वालिटी की, जिसमें आपको फ्रंट और बैक आपको ग्लास का देखने को मिलेगा और फ्रेम इस mobile में एल्यूमिनियम होगा। तो इस mobile का लुक और डिज़ाइन आपको एकदम प्रीमियम देखने को मिलेगा और इस mobile का वन हैंड यूज़ भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के प्लेटफॉर्म के बारे में। इस mobile में एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 होगा। तो आपको इस mobile में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलेगा। तो गेमिंग के रिस्पेक्ट में बात करें तो गेमर्स के लिए ये mobile एकदम परफेक्ट रहेगा और इस mobile की डे टू डे परफॉर्मेंस भी आपको एकदम बटर स्मूथ देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की, तो इस mobile में एड्रीनो 750 जीपी आपको देखने को मिलेगा। तो गेमिंग ग्राफिक्स भी आपको इस mobile में एकदम क्रिस्टल क्लियर देखने को मिलेंगे। आप इस mobile में बड़े से बड़ा गेम एकदम हाईएस्ट सेटिंग में भी खेल पाएंगे और आपको इस mobile में हीटिंग इशू एकदम ना के बराबर देखने को मिलेगा और आपको इस mobile में फ्रेम ड्रॉप का इशू भी देखने को नहीं मिलेगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile का ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू तीनों ही आपको एकदम लेटेस्ट देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें आपको 50, 50 और 50 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस mobile में HDR dual LED dual tone flash का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस mobile से फोर के टेन एटी पी में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फोटोज़ और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में 32 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी फोर के टेन एटी पी होगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में क्लियर कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा और ये mobile व्लॉगर्स के लिए एकदम परफेक्ट रहेगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में कार्ड स्लॉट नहीं होगा। इंटरनल मेमोरी 256 GB, 512 GB और 1 TB के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम की, तो यह mobile आपको आठ जी बी, बारह जी बी और सोलह जी बी के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में डिसेंट क्वालिटी का स्टीरियो लाउड स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और three point five M M jack का फीचर इस mobile में नहीं होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा।
इसी के साथ आपको इस mobile में कलर स्पेक्ट्रम का फीचर भी देखने को मिल जाएगा और प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर और गायरोस्कोप जैसे सारे सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें इस mobile के बैटरी की तो इस mobile में 4610 एम एच के एक एल बैटरी आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 90 वॉट की फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप इस mobile को फुल चार्ज सिर्फ 31 मिनट में कर पाएंगे, जो कि इस mobile का काफ़ी अच्छा फीचर होगा। तो इस mobile का बैटरी बैकअप आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में काफ़ी अच्छा बैटरी सेगमेंट होगा। अगर बात करें इस mobile के कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस mobile में 3.2 टाइप सी यूएसबी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी का फीचर भी इस mobile में होगा। अब चलते हैं इस mobile का सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और release date की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो यह mobile आपको ब्लैक, सिल्वर, पिंक और ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस 45,890 होगा। अगर बात करें इस mobile के release date की तो यह mobile 21 मार्च को अगले साल में रिलीज हो जाएगा। दोस्तों इस mobile का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग पॉइंट होगा इस mobile का मेन कैमरा और एक फास्ट प्रोसेसर। तो मेरे अकॉर्डिंग देखा जाए तो दोस्तों इस mobile में सारे फीचर आपको एकदम एडवांस टॉप एंड देखने को मिलेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका 45,000 का बजट है तो आप ये mobile ले सकते हैं। तो चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के रेटिंग की। तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी 9 आउट ऑफ 10। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।